नमस्कार दोस्तों, मैं Sachin Bagoria, assistant professor in Biyani girls college. हाँ दोस्तों, पिछला जो वीडियो था उसमें हमने word का इंट्रोडक्शन पढ़ा था, word के हम लोगों ने एलिमेंट्स पढ़े थे। उसी कड़ी में हम दोस्तों आगे बढ़ते हुए हम कर रहे हैं कि word में कौन-कौन से फंक्शंस, कौन-कौन से कमांड्स जिनका हम यूज़ करेंगे। तो दोस्तों हम स्टार्टिंग बात करें तो जब हम word को ओपन करते हैं तो ओपन करते हैं हमारे माइंड में एक बात सेट होती है कि word में हम नई फाइल कैसे क्रिएट करें। तो नई फाइल क्रिएट करने की बात करें तो दोस्तों सिंपल मेथड है। सबसे पहले हम word में, आपको पता है मैंने बताया था ऑफिस बटन, ऑफिस बटन में आता है न्यू। ऑफिस बटन में दोस्तों क्या आता है बताओ? न्यू। और न्यू पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो नए जो डॉक्यूमेंट फाइल्स है हम ओपन कर सकते हैं। नई जैसे न्यू पे क्लिक करेंगे तो न्यू फाइल हमारे सामने डिस्प्ले हो जाएगी, जिसमें हम कुछ भी कंटेंट हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या कर पाएंगे, लिख पाएंगे। तो मैं दोबारा रिव्यू कर रहा हूं दोस्तों। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ऑफिस बटन पे क्लिक करना होगा और ऑफिस बटन पे आता है न्यू, और न्यू पे आप जैसे क्लिक करोगे तो न्यू फाइल क्या हो जाती है, क्रिएट होती है। और जनरेट होने के बाद उसमें आप कुछ भी कंटेंट हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं दोस्तों। और इसका शॉर्टकट होता है दोस्तों control plus N, control plus N. इसके द्वारा हम कोई भी नया डॉक्यूमेंट जनरेट कर सकते हैं word में। और इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है डिस्प्ले डिफरेंट व्यूज। Word में जब हम देखते हैं तो word के कुछ डिफरेंट व्यूज होते हैं। देखिए तो हम बात करें कैसे करते हैं। सबसे पहले click on the view tab. हमें कहां पर क्लिक करना पड़ेगा बताओ? व्यू टैब पे क्लिक करना है। कहां पर क्लिक करना है दोस्तों? व्यू टैब पे। और in the document view tab click on the desired views. मैंने क्या कहा, सबसे पहले हमें किस पर क्लिक करना है, व्यू टैब पर क्लिक करना है। कहां पर क्लिक करना है? Click on the view tab and in the documents view, कौन से में बताऊं, डॉक्यूमेंट व्यू में ग्रुप में आप क्लिक करेंगे डिजायर्ड व्यू पे। तो दोस्तों जैसे हम डिजायर्ड व्यू पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने काफ, करीबन काफी सारे डिफरेंट व्यूज आते हैं। जो हमें रिक्वायरमेंट व्यूज होता है उसे क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। देखिए कौन कौन से व्यूज आते हैं। पहला व्यू कौन सा डिस्प्ले होता है, प्रिंट लेआउट व्यू। सेकंड होता है full screen reading view. Third point है web design view. Fourth outline view. Fifth draft view. और लास्ट कौन सा, जूम व्यू। यानी हमारे सामने स्क्रीन पे छह व्यू डिस्प्ले होते हैं और जिन जिस व्यू की हमें रिक्वायरमेंट होती है उस व्यू पे हम क्लिक करके उस व्यू को हम डिस्प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला व्यू मैंने आपको बताया था प्रिंट लेआउट व्यू। तो प्रिंट लेआउट की बात करें हम लोग दोस्तों तो ये क्या करता है, शो ए डॉक्यूमेंट्स। क्या करता है, किसको शो करता है, डॉक्यूमेंट्स को, as it appears on the printed page. तो यानी जैसे यदि हमें किसी डॉक्यूमेंट्स का प्रिंटिंग देनी है, प्रिंट करना है, तो प्रिंट करने से पहले वो डॉक्यूमेंट्स किस तरह से डिस्प्ले होगा एज यूजुअल, वो सब व्यू देखने के लिए हम लोग प्रिंट लेआउट व्यू पर क्लिक करते हैं। मैंने क्या कहा दोस्तों, show a document as it appears on printed page. मतलब प्रिंट, जैसे हम किसी डॉक्यूमेंट का प्रिंट निकालते हैं तो प्रिंट निकालते समय वह डॉक्यूमेंट्स कैसा डिस्प्ले होगा, दिखेगा कैसे, उसके लिए हम लोग किस पे क्लिक करेंगे, प्रिंट लेआउट व्यू। सेकंड हमारा दे रखा है फुल स्क्रीनिंग रीडिंग व्यू। कई बार हम चाहते हैं कि हमारे कम, कम मॉनिटर की जो स्क्रीन है, एलईडी जो स्क्रीन है, उस पर टोटल खाली word ही आए, बाकी कुछ भी नहीं है, मतलब जो भी कंटेंट कर रहे हैं फुल स्क्रीन पे डिस्प्ले हो, तो उसके लिए हम लोग दोस्तों फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। That means display as much of the content of the document as will fit in the screen. मतलब जो भी हम कंटेंट पे वर्क कर रहे हैं वो कंटेंट हमारे सामने फुल स्क्रीन पे क्या हो, डिस्प्ले हो। और उस केसेज में दोस्तों हम लोग फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। इसी तरह से नेक्स्ट है web layout view. Web layout का मतलब क्या हो गया, it show a documents, it show a documents as it appears in a web browser. यह इस तरह से डिस्प्ले होता है जैसे किसी भी वेब ब्राउजर में हम लोग क्या करते हैं, किसी भी डॉक्यूमेंट को ऊपर ओपन करते हैं। तो देखो वेब ब्राउजर का मतलब क्या होता है दोस्तों, वेब ब्राउजर का बेसिक हम बात करें, सबके सब मोबाइल्स यूज करते हैं, सिस्टम भी यूज करते हैं। तो वेब ब्राउजर क्या करता है, पहला पर्पस तो है किसी भी वेबसाइट को ओपन करने के लिए हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों, वेब ब्राउजर की आवश्यकता होती है। मैंने क्या कहा, किसी भी वेबसाइट को ओपन करने के लिए दोस्तों हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है, वेब ब्राउजर की आवश्यकता होती है। तो यानी कहने का मतलब है कि हमें इस तरह के डॉक्यूमेंट्स बनाने होते हैं जो कि वेब ब्राउजर पे जिसे हम लोग क्या कर सके, एक्सेस कर सके। उस केसेस में हम लोग वेब लेआउट व्यू का क्या करेंगे बताओ, यूज करेंगे। मतलब ऐसे पेजेस जो वेब पे क्या हो बताओ, वेबसाइट पे एक्सेस हो सके। इस केसेस में हमें वेब लेआउट व्यू का क्या करना है, ये मतलब ऐसा, मतलब वेब पेज पे कैसा कंटेंट दिखा, दिखेगा ये वेब पेज। इसी तरह से दोस्तों आउटलाइन व्यू, आउटलाइन का मतलब हो गया show the structure of document. हम जिस डॉक्यूमेंट्स में काम कर रहे हैं उसका स्ट्रक्चर देखना, which consist of the heading and the body text. जिसमें डॉक्यूमेंट्स में आपने जो हेडिंग, हेडिंग दी है और बॉडी में जो लिखा है टेक्स्ट, उन सबको कौन सा शो करता है बताओ, आउटलाइन व्यू ये डिस्प्ले करता है। और नेक्स्ट क्या है दोस्तों, ड्राफ्ट व्यू। ड्राफ्ट का मतलब हो गया display the contents of documents, display the contents of documents with a basic layout. हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट्स के किसी भी कंटेंट को बेसिक लेआउट में हमें देखना है, तो उस केसेस में हम लोग दोस्तों ड्राफ्ट व्यू पे क्या करेंगे दोस्तों, क्लिक करेंगे। समझ में आ रहा है।
इसी तरह से दोस्तों नेक्स्ट है जूम। जूम का मतलब हो गया मैग्नीफाई और रिड्यूस। जो डॉक्यूमेंट हम वर्किंग कर रहे हैं उसको मैग्नीफाई भी कर सकते हैं, उसको रिड्यूस भी कर सकते हैं, उस कंटेंट को जूम के द्वारा हम लोग इन भी कर सकते हैं, आउट भी करते हैं। तो मैग्नीफाइज और रिड्यूसेस, मैग्नीफाइज और reduces the contents in the documents window. मतलब डॉक्यूमेंट्स विंडो में किसी भी टेक्स्ट को, उस डॉक्यूमेंट्स को मैग्नीफाई करना, उसकी स्क्रीन को रिड्यूस करना, उस केसेस में हम लोग जूम पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपसे डिस्कस किया कि हम लोग डिफरेंट कौन-कौन से व्यूज होते हैं। पहला व्यू होता है दोस्तों प्रिंट लेआउट व्यू। अरे पहला कौन सा होता है दोस्तों? Print layout view. सेकंड होता है दोस्तों full screen reading view, full screen reading view. और थर्ड व्यू मैंने कौन सा बताया? Web layout view. थर्ड कौन सा दोस्तों? Web layout view. और फोर्थ कौन सा? Outline view. अरे फोर्थ कौन सा? Outline view. और फिफ्थ कौन सा? Draft view. फिफ्थ कौन सा? Draft view. एंड लास्ट कौन सा बताया दोस्तों मैंने? Zoom view. ये डिफरेंट व्यूज हमारे सामने क्या होते हैं दोस्तों, डिस्प्ले होते हैं। ये हमें एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है, word explain the different views in the MS Word. चाहे बीसीए स्टूडेंट्स की बात करें, अदरवाइज एलिमेंट्री कंप्यूटर जो यूज करते हैं उनके लिए भी अच्छा ये क्वेश्चन है। इसी तरह से दोस्तों नेक्स्ट हमारा टॉपिक है previewing and the printing document. देखो प्रीव्यूइंग किससे बना है बताओ? प्रीव्यू से बना है। किससे बना दोस्तों? प्रीव्यू से। तो किसी भी डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट देने से पहले हम लोग उसका क्या करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू देखते हैं। मतलब डॉक्यूमेंट प्रिंट होने से पहले हम क्या चेक करेंगे, प्रिंट प्रीव्यू। यह प्रोसेस कहलाती है, प्रीव्यूइंग कहलाती है। और इसमें क्या होता है, हमने कोई डॉक्यूमेंट्स बनाया, डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करते हैं ना, प्रिंट प्रीव्यू पे जैसे क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट प्रिंट होने से पहले हम देखना चाहेंगे कि प्रिंटिंग होने के बाद डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा। उस केसेस में दोस्तों हम लोग प्रिंट प्रीव्यू का क्या करते हैं, यूज करते हैं। यही प्रोसेस क्या कहलाती है, प्रीव्यूइंग कहलाती है। एंड प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट्स, दो, दोस्तों डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करना, तो दोस्तों डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करने के लिए हम लोग ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं। ऑफिस में क्या आता है बताओ, प्रिंट बटन पे क्लिक करेंगे। किस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, प्रिंट। और जब दोस्तों प्रिंट पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ ऑप्शंस आते हैं। आप कहेंगे सर कैसे? पहला ऑप्शन क्या आता है कि आप करंट पेज को प्रिंट करना चाहते हैं तो करंट पेज सेलेक्ट करेंगे। और एक आता है पेजेस, जिस पेज को प्रिंट करना चाहते हैं वो पेजेस की रेंज डाल देते हैं one to ten, one to five. Otherwise हमारे सामने एक ऑप्शन ये भी आता है कि पेजेस को ओड नंबर है या इवन नंबर, जैसे सपोजिंग करो टेन पेजेस हैं, हम चाहते हैं खाली इवन नंबर को प्रिंट करना है, तो हम क्या करेंगे, ओनली इवन नंबर्स को सेलेक्ट करेंगे। उससे हमारे खाली इवन नंबर के जो पेजेस है, that means 2, 4, 6, 8, 10, ये सब पेजेस क्या हो जाते हैं, प्रिंट हो जाते हैं। इसके अलावा एक ऑप्शन ये भी आता है इसमें कि हमारे को इसकी नंबर ऑफ कॉपीज कितनी निकालनी है, 1 कॉपी क्रिएट करनी है, 2 कॉपीज प्रिंट करनी है या 3 करनी है, वो सब हम लोग प्रिंट में जाके क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने क्या कहा आपको, जब आप प्रिंट पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने 3 ऑप्शन आते हैं प्रिंट करने के। पहला ऑप्शन मैंने क्या कहा, करंट पेज। यदि हमें खाली जिस पेजेस हमने ओपन कर रखा है, जिसमें हमारा कर्सर ब्लिंक कर रहा है, उसी पेज को प्रिंट करना है, तो दोस्तों हम लोग करंट पेज को सेलेक्ट करेंगे और प्रिंट पे क्या कर देंगे, क्लिक। लेकिन प्रिंट पे क्लिक करने से पहले हमारे को एक बात ध्यान रखनी होगी, उसकी नंबर ऑफ कॉपीज कितनी प्रिंट करनी है, तो वो भी हमारे सामने डिस्प्ले होता है दोस्तों, जिसमें हमारे को जितनी नंबर ऑफ कॉपीज प्रिंट करनी हो वो सेलेक्ट कर ले, 1 2 3 4 5, जो भी आप करना चाहेंगे करके बाद प्रिंट पे क्लिक करना। सेकंड ऑप्शन आता है पेजेस। सेकंड क्या आता है बताओ, पेजेस। पेजेस में आप क्या कर सकते हैं, जैसे हमारे को 1 टू 5 पेजेस कंटिन्यू चाहिए या 6 टू 10 चाहिए, जितने भी नंबर ऑफ पेजेस कहां से कहां तक आपको प्रिंट करना है वो पेजेस की हमें उसमें रेंज डालनी पड़ती है। और थर्ड ऑप्शन क्या होता है, हमारे को इवन पेजेस प्रिंट करने हैं या ओड पेजेस प्रिंट करने हैं, तो हमें ओड पेजेस सेलेक्ट कर लें या इवन पेजेस सेलेक्ट कर लें, और फिर नंबर ऑफ कॉपीज सेलेक्ट करके क्या करते हैं दोस्तों, प्रिंट पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। तो ये दोस्तों प्रिंट के कुछ ऑप्शंस थे जो मैंने आपसे शेयर करे। इसी तरह से नेक्स्ट है सेविंग एंड क्लोजिंग डॉक्यूमेंट्स। जब हम डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, फाइल बनाते हैं, तो फाइल को हम चाहें कि दोबारा यूज करें, तो उसको दोबारा यूज करने के लिए दोस्तों हम फाइल को क्या करते हैं, सेव करते हैं। तो सेव करने से वह फाइल कंप्यूटर की मेमोरी में क्या हो जाती है, लोड हो जाती है, और जिसका हम कभी भी क्या कर सकते हैं, यूज करेंगे। और वो कब तक सेव रहती है दोस्तों, जब तक हम उसे डिलीट नहीं कर देते तब तक वह फाइल क्या रहती है दोस्तों, सेव रहती है। और सेव करने के लिए दोस्तों फाइल मेनू पे क्लिक करते हैं, जिसमें आता है सेव। फाइल में ऑफिस बटन में क्या आएगा बताओ, सेव आएगा। सेव पर जैसे आप क्लिक करोगे तो हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। हमें जिस भी नेम से फाइल को सेव करना है दोस्तों वो नेम हम टाइप कर देंगे और सेव पर क्या करेंगे दोस्तों, क्लिक करेंगे। और जैसे ही दोस्तों हम सेव पर क्लिक करते हैं तो फाइल ऑटोमेटिकली क्या हो जाती है, सेव हो जाती है। तो यहाँ पे मेरे एक माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा था दोस्तों, एक तो है सेव, एक होता है सेव एज। दोस्तों एक तो होता है सेव, सेकंड क्या होता है, सेव एज। यानी दोनों में डिफरेंस क्या है, एक तो होता है सेव, एक क्या होता है सेव एज। तो दोस्तों सेव एज के थ्रू हम लोग डॉक्यूमेंट फाइल को डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स में सेव कर सकते हैं। जैसा यदि आप ऑफिस 2010 यूज कर रहे हैं तो हम किसी भी फाइल को, word फाइल को डायरेक्टली पीडीएफ फाइल में भी कन्वर्ट करते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन ये क्रिएट होता है, how to convert word file into a PDF file. Document file को word पीडीएफ फाइल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं, उसमें क्या आता है दोस्तों, सेव एज।
उसमें क्या आता है दोस्तों, सेव एज। और उसमें सेव एज का दोस्तों टाइप सेलेक्ट करेंगे, हमें किस फॉर्मेट में करना है, तो वहां पे हमें पीडीएफ फाइल सेलेक्ट करनी है as a PDF. As a PDF पे जैसे क्लिक करते हैं और आपको जिस भी नेम से सेव करना है सेव करेंगे, तो वो फाइल पीडीएफ डॉक्यूमेंट में क्या हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है। इन सब बातों का हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान रखेंगे। इसी तरह से थोड़ा हम आगे बढ़ें तो यानी हमने आज टॉपिक डिस्कशन किया, उसके फंक्शंस की बात करें तो पहले word में डॉक्यूमेंट्स कैसे क्रिएट करते हैं, second display the different views, उसके कौन-कौन से व्यूज है वो हमने डिस्कशन किया। पहला व्यू था प्रिंट लेआउट व्यू, दूसरा व्यू था full screening reading view, third कौन सा वेब लेआउट व्यू, और फोर्थ कौन सा आउटलाइन व्यू, और फिफ्थ है ड्राफ्ट व्यू, और लास्ट कौन सा बताओ जूम। ये डिफरेंट व्यूज थे जिनका हम लोग यूज करते हैं एग्जाम के लिए, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस है। इसी तरह से डॉक्यूमेंट्स का प्रीव्यू कैसे करते हैं, प्रिंटिंग कैसे करते हैं, उसमें भी हम लोग काफी डिटेल में डिस्कशन किया। इसी तरह से सेव करना डॉक्यूमेंट्स को मैंने आपको बताया, ऑफिस बटन पे सेव पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जिस भी नेम से सेव करना है वो नेम टाइप करें और सेव पर क्लिक कर दें। एक होता है सेव एज। सेव एज का मतलब होता है word फाइल को डॉट डॉक्यूमेंट फाइल के अलावा डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स में क्या करते हैं, सेव करते हैं, चाहे वो रिच फॉर्मेट हो, अदरवाइज पीडीएफ फॉर्मेट हो, एक्सएमएल फॉर्मेट हो, उसमें भी हम उसको क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। दैट मीन्स उसको एक्सपोर्ट करना, वो सब वर्किंग इसी के थ्रू होती है दोस्तों। सेव एज मतलब फाइल तो ऑलरेडी सेव है, उसके हम एक कॉपी और क्रिएट कर लेंगे अदर नेम से, वह फंक्शन भी किसका है, सेव एज का। इसी तरह से लास्ट है क्लोजिंग डॉक्यूमेंट्स। तो किसी भी डॉक्यूमेंट्स को क्लोज करने के लिए ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं, उसमें आता है क्लोज। जैसे क्लोज पे क्लिक करोगे तो डॉक्यूमेंट क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। और कंप्लीट डॉक्यूमेंट से, कंप्लीट word फाइल से हमें बाहर निकलना है तो आपको बताया था मैंने दोस्तों, टाइटल बार पे लास्ट में क्लोज बटन आता है, क्लोज पे क्लिक कर दें। अदरवाइज ऑफिस बटन में दोस्तों एग्जिट पे यदि हम क्लिक करते हैं तो कंप्लीट word से क्या हो जाते हैं, हम लोग बाहर निकल आते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमने ये कुछ टॉपिक डिस्कस करे। इसमें भी किसी को कोई डाउट्स हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो तो डायरेक्टली आप कमेंट बॉक्स में लिखें मुझे ये प्रॉब्लम है। और हमारे पेज को, हमारा जो चैनल है Guru Kpo जो चैनल है उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और भी जानकारी जानने के लिए आप कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।